हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to hide game and apps, यानी कि इस फोन में एप्लीकेशन हाइड कैसे करें। एप्लीकेशन छुपाने के लिए सबसे पहले आपको फ़ोन के सेटिंग्स में आना होगा। फ़ोन सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार पे क्लिक करके फाइंड करेंगे हिडन ऐप्स। फिर आपके सामने एक इंस्ट्रक्शन आएगा, इस पर टैप करके सीधा एप्लीकेशन हाइड सेटिंग्स ओपन कर सकते हैं। यह आपको उन सभी एप्लीकेशन का लिस्ट मिलेगा जो आपके फ़ोन में हाइड हो सकते हैं। इनमें से जिन जिन एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं उसे टर्न ऑन कर दीजिए। एग्जाम्पल, हम व्हाट्सएप, अमेजॉन, बाइक रेस और कैंडी क्रश का गेम हाइड करना चाहते हैं तो एक एक करके टर्न ऑन कर देते हैं। फिर होम स्क्रीन और ऐप ड्रॉअर से इन सभी एप्लीकेशन गायब हो जाएंगे। हिडन एप्लीकेशन को अगर आप पासवर्ड से प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ सेटिंग्स आइकन पर क्लिक करिए। हाइड नोटिफिकेशन, जिन जिन एप्लीकेशन को हाइड करके रखे हैं उसका नोटिफिकेशन हाइड कर सकते हैं। ऐप लॉक, हाइड किया हुआ एप्लीकेशन एक्सेस करने के लिए ऐप लॉक सेट कर सकते हैं। तो पहले इसे टर्न ऑन करिए। अगर आपके फ़ोन में पहले से ही ऐप लॉक सेट है तो उसका सेम पासवर्ड यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो एक ऐप लॉक पासवर्ड क्रिएट करना होगा। इसमें पैटर्न, पिन या पासवर्ड सेट कर सकते हैं। तो इसमें मैं एक पैटर्न ड्रॉ कर देता हूँ। उसके बाद सेम पैटर्न ड्रॉ करके कॉन्फर्म करना है। फिर हम नेक्स्ट करेंगे। अगर आपके पास MI account है तो उसे ऐड करें, अगर नहीं है तो आपको not now करना है। MI account add करने का फ़ायदा ये है, अगर फ्यूचर में कभी भी एप्लीकेशन का पासवर्ड भूल जाते हैं तो MI account के ज़रिए आप बहुत आसानी से ऐप लॉक तोड़ सकते हैं। तो अगर आपके पास MI account है तो उसे जोड़ लें। दोस्तों, एप्लीकेशन हाइड हो चुका है, अब उसे एक्सेस कैसे करेंगे? हिडन ऐप ओपन करने के लिए होम स्क्रीन पर दोनों आंगलियों से इस तरह से स्प्रेड करना होगा। इसके बाद ऐप लॉक का पासवर्ड एंटर करते ही हिडन एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ प्लस आइकन पे टैप करके दूसरा कोई एप्लीकेशन हाइड कर सकते हैं, या तो जो एप्लीकेशन हाइड है उसे अनहाइड कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह से एप्लीकेशन हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। इस वीडियो को शेयर करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।